Hello everyone, welcome to a class of HSC board bookkeeping and accountancy कर रहे हैं बच्चों। टॉपिक चल रहा है retirement of partner, illustration number 3 करना है आज। प्रीवियस वीडियो आई बटन में चेक करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। चैनल का थोड़ा सा लोगो चेंज किया है मैंने, मोहम्मद IMRAN KHAN Account वाला, तो प्लीज़, uh, लोगो थोड़ा सपोर्ट करें बच्चों। तो without delay let's start with illustration number 3। Balance sheet of, uh, Shyam Trader Pune is as follows. Partner share profit and loss 423, old ratio दिया हुआ है। कैपिटल पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में जाएगा, तीन पार्टनर है याद रखें। जनरल रिजर्व पार्टनर्स कैपिटल में जाएगा, लाइबिलिटी मंजे क्रेडिट, हाँ तो ये सब क्रेडिट में लिखना। जनरल रिजर्व को बांटना है ऑल पार्टनर में, ये याद रखें। क्रेडिटर बिल्स पेबल लाइबिलिटी है, मशीनरी बिल्डिंग स्टॉक ये सब हमारे लिए एसेट्स है। डेटर का बाइफिकेशन है आरडीडी के साथ, तो इनर कॉलम 16,800 को हम एसेट कंसीडर करेंगे, इसको रीवैल्यूएशन में लेके जाएंगे, बट इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क रखें क्योंकि आपके पास न्यू आरडीडी है, ओ आरडीडी है, कंपैरिजन करना होता है। तो इस 800 को हमेशा याद रखें, क्वेश्चन मार्क रखना है। 16,000 हमेशा कैंसिल होगा, बाहर का अमाउंट है, बैंक एसेट्स है हमारा। रिटायरमेंट मेनका का हो रहा है, यहाँ पे देखो सेंटर में रिटायरमेंट हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट होता है कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको ध्यान देना आपको, क्योंकि ये रेशो का ऑर्डर समझे। देखो रंबा का 5 है, मेनका का 2 है और उर्वशी का 3 है, ऑर्डर वाइज जाएगा। तो आपका मेनका ये सेंटर वाले रिटायर हो रहे हैं, तो अगर न्यू रेशियो निकालना होगा तो your new ratio will be five is to three, क्योंकि सेंटर से रिटायर हो रहा है। नंबर याद रखें सेंटर वाला। उनके रिटायरमेंट में एसेट्स को रीवैल्यूएट किया गया है, स्टॉक 28,000 मेरे ख्याल से अप्रीशिएट होगा, building appreciate by 10%। Tick mark करते जाएं ताकि ये एंट्रियां हम लोग इनर कॉलम में लिखने का टिक मार्क का रीजन है। Next is RDD increase up to 1000। देखो ये अप टू और बाय में फर्क होता है। इंक्रीज बाय 1000 बोला था तो 800 और 1000 मिला के 1800 बनता। यहाँ पे अप टू बोला है यानी 1000 ही है, ठीक है। तो डेटर से जब हम माइनस करेंगे 1000 माइनस करेंगे और फिर ये 800 से आप कंपेयर करोगे इस 1000 को, बाद में बताते हैं उसको।
Next is machinery is to be depreciate, अच्छी बात है, डिप्रिशिएट कर देंगे। Goodwill of retiring partner, goodwill का जनरल एंट्री हमेशा वाला याद रखें, गुडविल ऑफ रिटायरिंग पार्टनर है या गुडविल ऑफ द फर्म है। यहाँ पे रिटायरिंग वर्ड आ गया है और इसका फॉर्मेट पूरा बताया था मैंने, उसको जहन में रखें। तो बच्चों ये वाला फॉर्मेट आपको इनिशियल बताया था इंट्रोडक्शन वीडियो में, गुडविल ऑफ द फर्म है या goodwill of the extent of retiring partner है। तो गुडविल ऑफ द फर्म में किसी का नाम नहीं है, यानी रिटायरिंग पार्टनर का नाम नहीं है तो टाइप 1 होता है, रिटायरिंग पार्टनर का नाम है तो टाइप 2 रहता है। तो इस एंट्री को समझना है आपको, इसको जहन में रखें। तो यहाँ पे उन्होंने रिटायरिंग पार्टनर बोला है, ठीक है, अच्छी बात है, फर्म नहीं बोला है, रिटायरिंग पार्टनर का गुडविल का कीमत है। कभी-कभी फर्म गुडविल बोलता है तो आपको फिर रिटायरिंग पार्टनर का रेशो हिस्सा निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो काम आएगा टू बाई टेन। अगर ये फर्म का बोलता गुडविल तो आठ हजार इंटू टू बाई टेन। तो यहाँ पे तो हेडेक नहीं है, गुडविल ऑफ रिटायरिंग पार्टनर बोल दिया है। तो ये वर्डिंग को थोड़ा समझना पड़ेगा रिटायरमेंट में कि आपको फर्म का गुडविल दिया है या पार्टनर का गुडविल दिया है, और एनी ऑफ पार्टनर का नाम आ गया है। And the remaining partner decided that goodwill be return back in the new profit sharing ratio which will be 5-3। वैसे भी मैंने बताया तो आपको न्यू ओल्ड रेशो और न्यू रेशो में आपको नए बंदे का सिर्फ रेशो हटा दिए तो आपका न्यू रेशो बना, और तीनों लिख दिया तो आपका ओल्ड रेशियो बना। ऑलरेडी इन्होंने दिया हुआ है। और एक चीज़ है इसमें रिटर्न बैक बोला है, तो आपका टाइप 2 में भी दो एंट्री लगेगी। टाइप 2 में भी क्योंकि रिटर्न ऑफ वर्ड आ गया, रिटर्न बैक यानी रिटर्न ऑफ है, तो goodwill to retiring and continuing to goodwill. और यहाँ पे मैंने बताया तो गुडविल डेबिट और क्रेडिट कट होता है, तो आपकी एंट्री बनती है continuing partner to retiring partner. Continuing partner में दो जन बचा है, रंबा और उर्वशी, और रिटायरिंग मेनका, तो आपकी जो एंट्री ये बनेगी Rambha account debit, Urvashi account debit to Menka, और बांटना किसको 8000 को, रेशो क्या है फाइव इज टू थ्री। आठ हजार को 8 से डिवाइड करो तो 1000 आया, हजार इंटू फाइव, हजार इंटू थ्री। तो बच्चों होप सो एडजस्टमेंट क्लियर हुआ रहेगा। आरडीडी और न्यू आरडीडी के बारे में समझे पहला आप लोग। आरडीडी को सबसे पहले तो कंसीडर करो एक्सपेंस है ये। अभी देखो पुराना नुकसान और न्यू नुकसान, पुराना नुकसान ओ आरडीडी 800 का था, नया नुकसान 1000 का था, डिफरेंस आया 200 का। ये 200 आपको पास करना है रिवैल्यूएशन में डेबिट साइड। ये 200 डिसाइड करेगा डेबिट जाएगा या क्रेडिट जाएगा।
तो बच्चों आपको एक जजमेंट करना है कि भाई पुराने साल का नुकसान और नए साल का नुकसान, नुकसान बढ़ रहा है या कम हो रहा है। तो यहाँ पे नुकसान बढ़ रहा है, अगर नुकसान बढ़ रहा है तो नुकसान ही कहा जाएगा, इसीलिए debit all expenses and losses. अगर नुकसान कम होता, पहली बात तो डिफरेंस तो ये कैलकुलेशन एज इट इज ही करना है, ओल्ड आरडीडी न्यू आरडीडी हमेशा माइनस ही करना है। सपोज यहाँ पे आपका न्यू आरडीडी मैं बोलता हूँ 500 होता, वो आरडीडी 800, तो अब बच्चों 800 में से 500 माइनस किए तो डिफरेंस तो 300 का आया। अब ये डिफरेंस डिक्रीज हो रहा है, नुकसान डिक्रीज हो रहा है। अगर नुकसान डिक्रीज हो रहा है तो उसका एज्यूम करेंगे इनकम, तो इन that case फिर वो 300 जाएगा क्रेडिट में। तो ये कैलकुलेशन रिटायरमेंट हो या एडमिशन हो या डेथ हो, ये आते ही है कैलकुलेशन आरडीडी और न्यू आरडीडी का, तो इसका लॉजिक हमेशा समझना। तो होप सो, अ, क्वेश्चन क्लियर होगा। अब चलते हैं इसका सोल्यूशन ड्रॉ करते हैं। तो बच्चों सोल्यूशन में रिवैल्यूएशन, पार्टनर्स कैपिटल और न्यू बैलेंस शीट बनाएंगे। न्यू, न्यू वर्ड डाल दो या फर्स्ट अप्रैल लिखो, ये हमेशा याद रखना। तो पहला बैलेंस शीट की पोस्टिंग करेंगे, रंभा मेनका उर्वशी का कैपिटल क्रेडिट में by balance brought down. Then general reserve है तो जनरल रिजर्व तीनों पार्टनर में बटेगा 5 2 3, यानी पहले डिवाइड बाय 10 करें, 1400 आया, 1400 into 5 into 2 into 3। Then creditor bills payable is your liability, tick mark नहीं है तो सीधा आउटर कॉलम में लिखेंगे। मशीनरी, बिल्डिंग, स्टॉक, डेटर सबके ऊपर टिक मार्क है तो सबको आपको इनर कॉलम में लिखना है, इसको ध्यान में रखना। टिक मार्क का रीजन है तो रीजन है कि आप उसको अंदर लिखें, एक लाइन छोड़ते हुए लिखें तो ही आपको एडजस्टमेंट करने की जगह मिलेगी। आरडीडी तो एडजस्टमेंट आएगा तब करेंगे। बैंक, अ, के ऊपर ये सब में कोई एडजस्टमेंट नहीं है। जैसे, अ, पार्टनर रिटायर होता है तो उसको कुछ पैसा दिया जाता है, तो ये सब में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कैश बैंक के बारे में, तो ये केस में बैंक सीधा बाहर चले जाएगा 12,400। अब आपका बैलेंस शीट खत्म हुआ, एडजस्टमेंट करते हैं। एडजस्टमेंट नंबर 1 में था स्टॉक का नया कीमत 28,000, रीवैल्यूड नया कीमत बाहर लिखने का पहले, अब चेक करने का नया कीमत और पुराना कीमत, पुराना 20 नया 28, यानी अप्रिशिएट हो रहा है। कितने से अप्रिशिएट हो रहा है? 7,600 से। एसेट्स बढ़ रहा है, इनकम है, इनकम कहाँ लिखते हैं? Credit all income and gain. Next is building को अप्रिशिएट करो 10%, 4,000 से प्लस करो 10%, बहुत सिंपल होता है, एक जीरो छुपाने का।
फिर प्लस के 44 बाहर आया, 4000 again asset increase, property increase, फायदा credit all income and gain. Next is a new RDD increase up to हजार, हजार बढ़ा देते हैं, 15,800 भी लिख देते हैं। और अब ये हजार नहीं जाएगा, अगर आपको बैलेंस शीट में ओल्ड आरडीडी नहीं देता तो हजार हम डायरेक्ट लिखते हैं, यहाँ पे ओ आरडीडी दिया हुआ है तो कंपेयर करना है आपको, ठीक है। नया नुकसान हजार का, पुराना नुकसान 800 का, डिफरेंस 200, डिफरेंस नुकसान बड़ा है, इस वजह से डेबिट है। आरडीडी डेबिट में भी आता है, क्रेडिट में भी आता है, तो आपको कंपेयर करना है आपका पुराना और नया नुकसान। पुराना 800 का था, नया 1000 का था, नुकसान 200 से बड़ा, इसीलिए डेबिट में है। मशीनरी को फिर डेप्रीशिएट करेंगे अपन 10% से, यानी माइनस करेंगे 10%, एक जीरो छुपा दो, 3200 आया। और माइनस करके इसको बाहर लिखते हैं 28,800, एसेट डिक्रीज, नुकसान, debit all expenses and losses. अब एडजस्टमेंट सारे हो गए। लास्ट एडजस्टमेंट गुडविल की था, गुडविल का मैंने आपको जनरली बताई थी, continuing partner to retiring partner, Rambha Urvashi debit होंगे 5000 से। लिखना गुडविल ही है क्योंकि हमने गुडविल गुडविल कट किया था, तो ये जहन में रखे गुडविल वर्ड ही आएगा। और मेनका टू बोले तो क्रेडिट, तो यहाँ 8000 लिखेंगे और यहाँ पे भी गुडविल ही लिखेंगे। अब सारे एडजस्टमेंट हो गए तो अब सिंपली क्लोज करते हैं। रिवैल्यूएशन आपका क्रेडिट बढ़ा है 11,600, तो दोनों साइड लिखेंगे। और इस 11,600 में से 3,400 माइनस करना, तो आपका डिफरेंस आता 8,200। डेबिट में आ रहा है तो प्रॉफिट, क्रेडिट में आ रहा है तो लॉस। प्रॉफिट आवे या लॉस आवे, तीन पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करना। रिपीट कर रहा हूं हर बार, एडमिशन में 2 में डिस्ट्रीब्यूट होता है, रिटायरमेंट और डेथ में 3 में डिस्ट्रीब्यूट होता है। और आपका ओल्ड रेशो था 5 2 3, यानी पहले 10 से डिवाइड करेंगे, 5 प्लस 2 प्लस 3 यानी 10 होता है। तो 8,200 को 10 से डिवाइड किए तो 820 आया। 820 इंटू 5 इंटू 2 इंटू 3। अब ये प्रॉफिट आने के बाद बच्चों प्रॉफिट को शिफ्ट करेंगे, डेबिट में है तो क्रेडिट में शिफ्ट करेंगे। कहां से आ रहा है? रीवैल्यूएशन अकाउंट से आ रहा है, इसीलिए यहां पे हमने क्या लिखा है देखो, पार्टनर्स कैपिटल कहां जाने वाला है, पार्टनर्स कैपिटल कहां से आ रहा है, रीवैल्यूएशन। अपोजिट अकाउंट का नाम लिखना होता है हेडिंग में।
और ब्रैकेट में स्पेसिफाइड करो प्रॉफिट है या लॉस है। अब पार्टनर्स कैपिटल बंद करते हैं तो सबसे पहले मेनका को लेते हैं क्योंकि वो रिटायर हो रही है और मेनका का क्रेडिट ही बढ़ा है आपका, तो क्रेडिट का टोटल है 44,440 और डेबिट में माइनस करने के लिए कुछ भी नहीं है तो इनका बैलेंसिंग फिगर आएगा और ये बैलेंसिंग फिगर को उन्होंने कहा था लोन कंसिडर करना, तो यहाँ पे लिखेंगे टू मेनका लोन और रिटायरिंग पार्टनर है, लोन भी क्या जाएगा बच्चों लाइबिलिटी में। अब कंटिन्यूइंग पार्टनर जो रिमेनिंग पार्टनर रंबा का भी क्रेडिट बढ़ा है तो क्रेडिट साइड 47,100 से 5,000 अब माइनस करो तो इनका न्यू कैपिटल यानी बैलेंस कैरिड डाउन 42,100 में इनका नहीं आएगा डैश क्योंकि उसका अमाउंट को हमने लोन बोल दिया। उर्वशी का भी क्रेडिट साइड बढ़ा है, इसको 3,000 से माइनस करो 21,260। अब कैपिटल है तो कैपिटल कहाँ जाता है बच्चों लाइबिलिटी में, दोनों इनर कॉलम में लिख के प्लस करके बाहर कर दें और फिर फाइनली आपका लाइबिलिटी अब पूरे एंट्रियां हो गई, चेक करने का कुछ बाकी तो नहीं है, तो एसेट्स भी पूरा हो गया है और लाइबिलिटी भी पूरा हो गया है, तो दोनों साइड का टैली फिगर सेम आना चाहिए, इट इज 1,29,000। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 3 बहुत सिंपल था आपका। इसके अंदर जो मेन था आरडीडी के बारे में, हर बार बोल रहा हूँ आरडीडी को चेक करें और आरडीडी का स्टेटमेंट समझे, और गुडविल तो हमेशा देखना कि फर्म खाल, खाली फर्म बोला है या फर्म, अ, गुडविल के साथ रिटायरिंग पार्टनर का नाम है या नहीं है। खाली फर्म बोला हो या रिटायरिंग पार्टनर का नाम बोला हो, उसके बाद भी आपको रिटर्न ऑफ रिटर्न बैक करके वर्ड भी ढूंढना है। तो, अ, दोनों में टाइप 1 हो या टाइप 2 हो, दो दो एंट्रियां हैं ए बी ए बी करके, तो वो जहन में रखें। अ, होप सो क्वेश्चन नंबर 3 क्लियर हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे बच्चों। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.